M Shiksha Mitra के माध्यम से शिक्षकों को हमारा घर हमारा विद्यालय अंतर्गत संचालित गतिविधियों की जानकारी दर्ज करना है, जिसमें जानकारी प्रतिदिन दर्ज होना है, साप्ताहिक होना है और मासिक जानकारी भी इसमें दर्ज की जानी है। अब इसमें कुछ शिक्षकों के प्रश्न आ रहे थे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसमें पहला प्रश्न मासिक जानकारी दर्ज करने संबंधी था। इसमें शिक्षकों ने पूछा कि सर, जब हम मासिक जानकारी दर्ज करते हैं तब इसमें हमारे द्वारा जो व्हाट्सएप समूह अपनी कक्षा का बनाया गया है इसकी इनवाइट लिंक भी पेस्ट करना होता है, लेकिन जैसे ही हम इनवाइट लिंक पेस्ट करते हैं तब इसमें कुछ संख्याएँ आ जाती है, इसमें इनवाइट लिंक हमें दिखाई नहीं दे रही है, तब हम अपनी जानकारी सबमिट करें या ना करें। और इसमें दूसरा प्रश्न कि जैसे कोई शिक्षक दो या तीन कक्षाओं में अपना अध्यापन कार्य करा रहे हैं तब हमें जानकारी केवल एक बार दर्ज करना है या अलग-अलग कक्षाओं की, जितनी कक्षाओं में अध्यापन कार्य करा रहे हैं उतने कक्षाओं की जानकारी दर्ज करना है। तो आज के वीडियो में जानेंगे हम इन दोनों सवालों के जवाब। सबसे पहले मासिक जानकारी दर्ज करने में जो लिंक हमें पेस्ट करना है इसके विषय में हम देखते हैं। जैसे मासिक दर्ज की जाने वाली जानकारी, इस ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से हेड मास्टर या टीचर जो भी ऑप्शन हो आपको इसे सेलेक्ट करना है और प्रोसीड इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर जो कक्षा आप पढ़ा रहे हैं उस कक्षा को आपको सेलेक्ट करना है। आप देख सकते हैं इसमें केवल एक ही कक्षा हम सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कक्षा सात हमने सेलेक्ट किया। अब यदि दो कक्षाओं को सेलेक्ट करना है, दूसरी कक्षा को हम करेंगे तो जो पूर्व की कक्षा हमने सेलेक्ट किया है वो हट जाएगा। तो यहाँ से केवल एक बार में एक ही कक्षा सेलेक्ट हो सकती है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा, तो आपको जो भी आंसर आपका हो वो आपको इसमें सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन आता है कि आपके कक्षा के लिए कितने मेंटर्स का चयन किया गया है, तो आपको मेंटर्स की संख्या इसमें फिल करना है और आगे जाएं, इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। अब आपकी कक्षा के कितने विद्यार्थी व्हाट्सएप समूह में जुड़े हैं, तो आपने अपनी शाला का, अपनी कक्षा का जो व्हाट्सएप समूह बनाया है उस समूह में जितने छात्र ऐड होंगे उन छात्रों की संख्या आपको इसमें फिल करना है। जैसे हम संख्या फिल करते हैं और आगे जाएं, इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो अब पांचवा क्वेश्चन आ जाता है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पर शिक्षकों को समस्या आ रही है। पांचवा क्वेश्चन है कि आपकी कक्षा के व्हाट्सएप समूह की लिंक यहाँ कॉपी करें। तो हमें अपने जो कक्षा का हमने व्हाट्सएप समूह बनाया है उस पर चले जाना है और नाम पर क्लिक करके इसकी जो इनवाइट लिंक है आपको इसको कॉपी कर लेना है। जैसे आप कॉपी करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिंक कॉपी का मैसेज आ जाएगा। अब पुनः हमें M Shiksha Mitra पर जाना है और जो बॉक्स दिया गया है इस बॉक्स में थोड़ा सा प्रेस करके आपको जो इनवाइट लिंक है इसको पेस्ट करना है। जैसे ही आप पेस्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर संख्या आई है नब्बे। हो सकता है कि जब आप अपने कक्षा के व्हाट्सएप समूह की इनवाइट लिंक इसमें पेस्ट करें तो कोई अन्य डिजिट इसमें आपको दिखाई दें, तो केवल जो डिजिट हैं वो आपके व्हाट्सएप समूह का क्रमांक है जो M Shiksha Mitra के द्वारा ट्रेस किया गया है। जब भी आप नेक्स्ट टाइम इसी कक्षा की इनवाइट लिंक इसमें पेस्ट करेंगे तो सेम डिजिट आपको दिखाई देगा। साथ ही इसमें बताना चाहेंगे कि राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा इस संबंध में जो निर्देश हमें दिए गए हैं, इसमें भी स्पष्ट रूप से बताया गया है कि आपने जो अपनी कक्षा के व्हाट्सएप समूह का निर्माण किया है, इस समूह की इनवाइट लिंक आपको निर्धारित स्थान पर पेस्ट करना है। तो हम नियम अनुसार इस बॉक्स में इनवाइट लिंक को पेस्ट कर दें और आगे जाएं। इस ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो आप सबमिट आंसर ऑप्शन आ जाएगा, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो थोड़ी प्रोसेस होगी और यहाँ पर मैसेज आ जाएगा कि आपके द्वारा जानकारी सर्वर पर अपलोड कर दी गई है। अब इसमें शिक्षकों का दूसरा प्रश्न कि सर यदि हम दो या तीन कक्षाओं में अध्यापन कार्य करा रहे हैं तब क्या हम दो या तीन बार अपनी जानकारियों को दर्ज कर सकते हैं? तो आइए फिर से हम जानकारी दर्ज करके देखते हैं। मासिक दर्ज की जाने वाली जानकारी इसी ऑप्शन से, क्योंकि इसके पूर्व भी हमने इसी ऑप्शन से जानकारी दर्ज की थी। अब हम किसी अन्य कक्षा की जानकारी इसमें दर्ज करके देखते हैं। हम क्लिक करेंगे इस ऑप्शन पर। जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से हमें ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और प्रोसीड इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपने देखा था कि लास्ट टाइम हमने सेवन्थ क्लास इसमें सेलेक्ट किया था। अब हम यहाँ से एट्थ इस क्लास को सिलेक्ट करते हैं और इसके बाद में जो भी आपके आंसर हों वो सबमिट कर दें। और यहाँ पर अब आपको मेंटर्स की संख्या फिल करना है, तो संबंधित कक्षा के लिए आपने जितने मेंटर्स नियुक्त किए हों उसकी संख्या आपको यहाँ पर फिल कर देना है और आगे जाएं, इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। अब आपकी कक्षा के कितने विद्यार्थी व्हाट्सएप समूह में जुड़े हैं इसकी संख्या हमें यहाँ पर फिल करना है, तो हम संख्या फिल करते हैं और आगे जाएं, इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। अब इसके बाद आपकी कक्षा के व्हाट्सएप समूह की लिंक यहाँ कॉपी करें। तो हमने कक्षा आठ इसमें सेलेक्ट किया है, तो व्हाट्सएप से हम कक्षा आठ की इनवाइट लिंक इसमें पेस्ट करेंगे। तो इसके लिए फिर से हम व्हाट्सएप पर जाते हैं और वहाँ से हम कक्षा आठ की जो इनवाइट लिंक है उसे पेस्ट करेंगे। आप देख सकते हैं सी एट और शाला का नाम लिखा हुआ है, तो इस पर क्लिक करके हमें जो इनवाइट लिंक है इसे कॉपी करना है। कॉपी लिंक इस ऑप्शन पर क्लिक करके जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारी जो इनवाइट लिंक है वो कॉपी हो जाएगी। अब फिर से हम M Shiksha Mitra पर जाते हैं और यहाँ पर हमने जो लिंक कॉपी किया है उसे पेस्ट करना है। जैसे हम पेस्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं आप यहाँ पर डिजिट आ चुके हैं। इसके बाद आगे जाएं, इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें और सबमिट आंसर इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैसेज आ गया है कि आज के सर्वे की जानकारी दर्ज हो चुकी है, अर्थात हम दो बार जानकारी इसमें दर्ज नहीं कर सकते। तो M Shiksha Mitra में हम एक दिन में केवल एक ही कक्षा की जानकारी दर्ज कर पाएंगे। अब यदि माध्यमिक शाला की बात करें और माध्यमिक शाला में यदि तीन शिक्षक हैं, तब तीनों शिक्षक तीन अलग-अलग कक्षाओं का चुनाव कर लें और तीनों अलग-अलग कक्षाओं की जानकारी प्रतिदिन दर्ज करें, जिससे तीनों कक्षाओं की जानकारी राज्य शिक्षा केंद्र को प्रेषित हो जाएगी। लेकिन प्राथमिक शाला में समस्या हो सकती है, तो हो सकता है कि राज्य शिक्षा केंद्र से इस प्रकार की समस्याओं के लिए समाधान जरूर आएगा, जिससे प्रत्येक क्लास की जानकारी राज्य शिक्षा केंद्र को प्रेषित की जा सके।
ये थी M Shiksha Mitra के माध्यम से हमारा घर हमारा विद्यालय अंतर्गत संचालित गतिविधियों की जानकारी प्रेषित करने संबंधी एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आए तब इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.